ना रेस्टोरेंट स्टाइल और ना ही ढाबा स्टाइल, ये होगा बिल्कुल घर का स्टाइल। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सत्या, Satya At Kitchen में स्वागत करती हूँ आप सबका। आज मैं आपके साथ लाल मसूर की दाल की रेसिपी बिल्कुल घर के स्टाइल में लॉकडाउन में जो भी अवेलेबल सामग्री है उसमें बनाना बताऊंगी। प्रेशर कुकर में लिया है चार टेबल स्पून सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो गया तो इसमें मैंने डाला है तीन साबुत लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता, हींग डाला है दो तीन चुटकी, चार चुटकी डालिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा हींग डालने से। फिर इसमें मैंने एक छोटा चम्मच जीरा डाल दिया है। तो लॉकडाउन में अवेलेबल सामग्री में बता रही हूँ। यहाँ पे आधा छोटा चम्मच मैंने राई भी डाला है। आपके पास प्याज हो तो प्याज काट कर डालें, मेरे पास प्याज नहीं है आज, तो मैं बिना प्याज के इसे बना रही हूँ। लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल दिया है, बिल्कुल हल्का सा चलाया क्योंकि इसके छींटे आते हैं। दो टमाटर मीडियम साइज़ का काट के इसको डाल दिया है और इसे मैं बस इतने ही सामान में बनाने वाली हूँ, थोड़ा सा और भी मसाले लेने वाली हूँ। तीन चार मिनट कवर किया, कवर करने के बाद ये बहुत अच्छे से मैश हो गया, इसीलिए कवर किया था। अब इसमें मैं डाल रही हूँ हल्दी। तो ये दाल खुद ही कलरफुल है, इसीलिए इसमें थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच से भी कम मैंने हल्दी डाली है। एक छोटा चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है। एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, ताकि इसका कलर बहुत ही बढ़िया आए। और इसे मैंने चला दिया है और ये बिल्कुल पक चुका है, मतलब मैश हो चुका है आराम से। बस इसे कुछ सेकंड्स तक मसालों के साथ मैं भूनूंगी और बहुत अच्छे से इस तरह से जो थोड़े बहुत टमाटर खड़े खड़े से हैं उसे मैश कर रही हूँ मैं। तो घर का स्टाइल, वो भी लॉकडाउन में जितना सामान है उतना मैं बनाया है। आपके पास अगर प्याज हो वो डालें, धनिया का पत्ता हो वो डालें, आप डाल सकते हैं, और अगर नहीं है तो बिल्कुल इसी तरह से बनाएं। दस पंद्रह मिनट तक भिगो कर ये लाल मसूर की दाल को मैंने रखा था, धो के अच्छे से रखा था और भिगोया हुआ था ये। और ये मैंने लगभग एक कप डाला है और अब मैं इसे तीन चार मिनट तक भूनूंगी। इस तरह से एक बार मिक्स कर दिया, फिर मैं ढक्कन से इसे ढक दूंगी। लेकिन अभी यहाँ पे मैंने डाल दिया है नमक स्वादानुसार। बिना प्याज के और बिना धनिया पत्ता के ये दाल जैसे मैंने बनाया है, आपके पास अगर हो तो भी बिना बना डाले भी आप एक बार बना के देखना इसको। फिर ढक्कन हटा करके फिर से एक बार इसे चला दिया और चलाने के बाद इसमें अब मैं डाल रही हूँ इसी ग्लास से तीन ग्लास पानी। आप चाहें तो ढाई ग्लास भी डाल सकते हैं।
अच्छे से मिक्स कर दिया और प्रेशर कुकर को अब यहाँ पे मैं बंद कर रही हूँ तीन से चार सीटी आने तक। दाल अगर ज़्यादा आपको गली हुई नहीं चाहिए तो आप तीन सीटी लगाएँ, मैंने चार सीटी लगाई है और इसे जब फ्लेम बंद कर दिया और ये बिल्कुल ठंडा हो गया तो इसे खोला है तो आप देखिए दाल अच्छे से गल गई है। मुझे मसूर की दाल जो है वो खड़े खड़े से ज़्यादा अच्छे नहीं लगते तो मैं इसे पूरा गला के ही खाती हूँ। आप चाहें तो वही बताया आपको तीन सीटी आप लगाएँ। और ये हो चुका है तो चलिए अब इसे सर्व करते हैं। आप चाहें तो यहाँ गरम मसाला ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं किया। यहाँ पे मैंने भुना हुआ जीरा, रोस्ट किया हुआ जीरा का पाउडर डाला है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है और साथ ही इसमें मैंने घी डाला है। तो ये दाल खा के दिल बहुत खुश हो जाएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो like कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को subscribe कर लीजिएगा। देखने के लिए धन्यवाद।